नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका मेरे खास प्रोग्राम में। आज का मुद्दा ये है कि राजस्थान में अब अगला क्या पड़ाव होने वाला है, अब अगली तस्वीर क्या होने वाली है, क्योंकि देखा जाए तो राहुल गांधी लगातार यहाँ पर नजर आ रहे हैं राजस्थान में और उनकी यात्रा वहाँ पर चल रही है। bharat jodo yatra के 100 दिन से भी ज़्यादा का समय पूरा हो चुका है और यहाँ पर राहुल गांधी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते नजर आए, काफ़ी कुछ बयान देते नजर आए। उन बयानों के बारे में बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको ये बता दें कि राहुल गांधी के सामने अब sachin pilot बहुत ज़्यादा मजबूत नजर आ रहे हैं और अशोक गहलोत कमज़ोर नजर आ रहे हैं, क्योंकि राहुल गांधी यहाँ पर लगातार sachin pilot के साथ कदमताल करते नजर आ रहे हैं, कंधे पे हाथ रखते नजर आते हैं, तो यहाँ पर गले लगते नजर आते हैं, लेकिन उतनी तवज्जो यहाँ पर अशोक गहलोत को नहीं दी जाती। बात की जाए सोनिया गांधी की, प्रियंका गांधी की, मल्लिकार्जुन खड़गे की, के सी वेणुगोपाल की, सीपी जोशी की, हर किसी की, कहीं ना कहीं उन सबका दिल जो पसीज रहा है, जो पिघल रहा है, वो sachin pilot की तरफ, क्योंकि यहाँ पर सब लोग देख चुके हैं कि sachin pilot के समर्थक शायद गहलोत से ज्यादा है, पहले नहीं थे, इसमें कोई दोहराए नहीं है, लेकिन अब यहाँ पर जो आंकड़ा है पायलट के समर्थकों का वो दिन प्रतिदिन लगातार बढ़ता जा रहा है और उनका साफ तौर पे कहना है कि sachin pilot को मुख्यमंत्री बना देना चाहिए। अब देखा जाए तो आज यहाँ पर चार साल पूरे हो चुके हैं राजस्थान की सियासत में। अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं माना जा सकता है कि चार साल पूरे होने के बाद एक बड़ा तोहफा यहाँ पर राहुल गांधी sachin pilot को दे सकते हैं। ये वीडियो हम आपको जरूर दिखाएंगे जिसमें किस तरीके से राहुल गांधी से मीडिया कर्मियों ने अलग अलग तरीके के सवाल किए। यहाँ पर सवाल 25 सितंबर के उन विधायकों के इस्तीफे पर भी किया, इसको लेकर उन्होंने कहा कि ये मुद्दा मल्लिकार्जुन खड़गे का है, खारगे जी बताएंगे कि आखिरकार क्या फैसला लेना है। लेकिन वहीं पर मैं आपको बता दूं कि जब उनसे पूछा गया कि क्या सरकार रिपीट होगी तो उन्होंने कहा कि डेफिनेटली होगी, क्यों नहीं होगी, क्योंकि जनता का जो प्यार और सम्मान है वो लगातार हमें देखने को मिल रहा है। राहुल गांधी ने ये बात भी यहाँ पर साफ तौर पर कह दी कि जब हिमाचल चुनाव हम जीते थे तो किसी भी मीडिया कर्मी ने हमें कॉन्ग्रेचुलेट नहीं किया। जब सवाल उठाने होते हैं तो यहाँ पर सवाल जरूर खड़े कर दिए जाते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर तारीफों के पुल नहीं बांधे जाते। इस तरीके से सब लोग अपनी बात रखते नजर आए। लेकिन sachin pilot की बात की जाए तो अपने इलाके दौसा में जहां उनके पिता राजेश पायलट ने काफी बार जीत हासिल की, वहां पर उन्होंने भी जीत हासिल की। उसके बाद 2020 में जब बगावत की, क्योंकि नाराजगी देखी गई थी, लेकिन उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि कुछ भी हो जाए मैं कांग्रेस पार्टी को छोड़ के नहीं जाऊंगा, क्योंकि आपको याद हो कि वो समय जब सिंधिया ने यहाँ पर कांग्रेस पार्टी को छोड़ा था, अपने सत्रह विधायक ले गए थे, क्योंकि उनके साथ भी यही सब किया गया था। उनके चेहरे पर मध्य प्रदेश में चुनाव लड़ा गया और कमलनाथ को मुख्यमंत्री बना दिया गया। जिस तरीके से राजस्थान में पायलट के चेहरे पर चुनाव लड़के अशोक गहलोत को मुख्यमंत्री बना दिया गया, लेकिन यहाँ पर सिंधिया ने तो भाजपा को ज्वाइन कर लिया और यहाँ पर पायलट ने नहीं किया, क्योंकि पायलट ने कहा कि मैं कांग्रेस पार्टी में रहूंगा और कांग्रेस पार्टी को मजबूत करूंगा। और देखा जाए दो हज़ार तेईस में चुनावी सरकार रिपीट कराने को लेकर ताल ठोक के बात करते नजर आते हैं पायलट और लगातार यहाँ पर विपक्ष पर निशाना साधते नजर आते हैं। तो चलिए हम आपको वो खास वीडियो दिखाते हैं कि जिसमें राहुल गांधी ने साफ तौर पे कह दिया है कि sachin pilot को मौका मिलेगा या नहीं और गहलोत और उनके विधायक को लेकर क्या फैसला लिया जाएगा।
हेलो राहुल जी, ये आपके आ, क्या है कि चार साल सरकार के पूरे हो रहे हैं और सभी मंत्री सरकार रिपीट होने का दावा कर रहे हैं। अभी जो हाल में घटनाक्रम हुआ उसके बाद आपको क्या लगता है कि अब अगले एक साल में सरकार रिपीट के लिए क्या किया जाएगा? और इसी में एक सवाल है, जयराम रमेश जी ने कल कहा था कि बिना चेहरे, बिना चेहरे के चुनाव लड़ेगी कांग्रेस, उसमें आपकी क्या राय है?
एक सवाल, एक सवाल प्लीज, एक सवाल। आपने आपने सवाल कर दिया, सवाल का जवाब देंगे, आपने सवाल कर दिया, एक सवाल।
तो देखिए, चुनाव का प्रेडिक्शन आप लोग करते हो, आप लोग जानते हो, मगर मैं आपसे ये कह सकता हूं कि यहाँ पे ओवरवेलमिंग रिस्पॉन्स रहा है और हमारे जो कार्यकर्ता हैं उनकी मतलब अनबिलीवेबल स्ट्रेंथ है। जो मैंने पहले कहा, अगर हमने जो हमारे कार्यकर्ता हैं, जो हमारे लोअर लेवल के लीडर्स हैं, उनको अच्छी तरह, उनका अच्छी तरह प्रयोग किया तो हम चुनाव बहुत आसानी से जीत जाएंगे। जो, जो लोग हमारे लिए काम करते हैं, जो लोग हमारे लिए लड़ते हैं, अगर उनको हमने सही जगह दे दी तो यहाँ पे भयंकर जीत होगी, स्वीप होगा। तो वही, वही मेन इशू है।
राष्ट्रदूत से योगेश शर्मा।
राहुल जी, आप कह रहे हैं रेस्पॉन्स अच्छा मिल रहा है, निश्चित तौर पर सड़क पर बहुत सारे लोग आपको देखने सुनने आ रहे हैं, लेकिन पार्टी के अंदर बहुत सारी अनिर्णय की स्थिति होती है। 80 दिन पहले आला कमान के निर्णय के खिलाफ जाकर समानांतर विधायक दल की बैठक होती है, उसमें प्रभारी के खिलाफ बयान दिए जाते हैं, आप तीन नेताओं को नोटिस देते हैं, 80 दिन बाद उस पर निर्णय नहीं होता। उसी दिन विधायक इस्तीफा देने गए थे, उन इस्तीफों पर कोई निर्णय नहीं होता और एक अनिर्णय की स्थिति होती है।
सवाल, सवाल कीजिए, सवाल कीजिए प्लीज, सवाल कीजिए।
ये अनिर्णय की स्थिति कब तक रहेगी?
कोई निर्णय की स्थिति नहीं है, बड़ा क्लियर है। ये आपको मतलब, ये थोड़ा-थोड़ा होता रहता है पार्टी में, हमारी पार्टी में होता है, कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है।
दैनिक भास्कर डिजिटल से गोवर्धन।
अगर आप, अगर आप कंट्रोवर्सी चाहते हैं मुझसे पूछिए, मैं कंट्रोवर्सी करा सकता हूं आपके लिए, थोड़े आपके बिकेंगे अखबार, नो प्रॉब्लम।
गोवर्धन जी,
भैया मैं, मैं, मैं कांग्रेस पार्टी का प्रेसिडेंट नहीं हूं, कांग्रेस पार्टी के प्रेसिडेंट खड़गे जी हैं, आप ये सवाल उनसे पूछिए। आपने सवाल पूछा, मैंने सवाल का जवाब दे दिया, फिर से दोहरा देता हूं, खड़गे जी से पूछिए।
आपने सवाल का जवाब मिल गया है। टाइम्स ऑफ इंडिया जयपुर से जॉय चंद।